वीडियो में हम वेरी वेरी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट टॉपिक आज के वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं and that is the commercial unit of electrical energy ठीक है? तो बच्चों देखो, आपने घरों में देखा होगा, आपके घरों में जैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मेजर करने के लिए मीटर्स लगे रहते हैं। मीटर लगे रहते हैं तो मीटर रीडिंग बताता है। रीडिंग में बताता है कि आपने कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज करी है। सपोज मीटर आपकी रीडिंग बताता है फाइव यूनिट, मीटर आपकी क्या बनाता है रीडिंग, फाइव यूनिट की रीडिंग बताता है। तो इसका मतलब आपने क्या किया, आपने फाइव यूनिट की इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज करी। सपोज आपकी मीटर रीडिंग बताता है वन यूनिट, वन यूनिट की रीडिंग बताता है, इसका मतलब आपने वन यूनिट की इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज करी है। अब आप बोलोगे सर अभी तक हम जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी मेजर कर रहे थे वो तो हम जूल में कर रहे थे, तो ये यूनिट कहाँ से आ गया है? तो इसका मतलब ये है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी की दो यूनिट होती है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी की दो यूनिट क्या-क्या होती हैं बच्चों? एक तो यूनिट होती है इसकी जूल और दूसरी यूनिट इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है किलो वाट आवर। क्या होती है? किलो वाट आवर। तो इसी किलो वाट आवर को हम यूनिट बोलते हैं, ठीक है। इसी किलो वाट आवर को आप क्या बोलते हैं? यूनिट बोलते हैं। सपोज आपकी मीटर रीडिंग दिखाता है वन यूनिट, इसका मतलब आपने कितने एनर्जी यूज कर ली है? वन किलो वाट आवर की यूज कर एनर्जी यूज करी। सपोज आपकी मीटर रीडिंग दिखाता है फाइव यूनिट, इसका मतलब आपने कितनी एनर्जी यूज कर रही है? फाइव किलो वाट आवर की एनर्जी यूज कर रही है। तो इलेक्ट्रिक एनर्जी को जब बड़े पैमाने पर नापते हैं तो इस मेजर करते हैं, छोटे छोटे में तो वो जूल में मेजर करेंगे, लेकिन बड़े पैमाने पे, बड़े में मेजर करना है, कमर्शियल रूप में मेजर करना है, तो कमर्शियली हम इलेक्ट्रिक एनर्जी को जूल में मेजर नहीं करेंगे, उसको हम मेजर करेंगे किलो वाट आवर में। किसे मेजर करेंगे? किलो वाट आवर में। और one kilo watt hour means one unit, यानी अगर आपने एक kilo watt hour energy use कर दी है अपने घरों में तो आपकी मीटर की यूनिट, मीटर की जो रीडिंग है एक यूनिट बढ़ जाएगी। अगर आपने five kilo watt hour energy use कर ली एक ही दिन में तो आपकी जो मीटर की रीडिंग बढ़ जाएगी वो फाइव यूनिट ऊपर बढ़ जाएगी, ठीक है। इसी हिसाब से आपका बिल आता है। बिल क्या आता है? बिल क्या आपका इलेक्ट्रिकल जो high sorry hydel department decide करता है, जो विभाग होता है डिसाइड करता है बिजली वाला, वो क्या करता है कि वन यूनिट का आपका पर मंथ अगर, अगर सपोज वन यूनिट आ रही है, वन यूनिट का खर्चा उसका रेट तय हो जाता है। वन यूनिट का जो जो रेट है फोर रुपीज़ है, यानी एक यूनिट का आपको फोर रुपये के हिसाब से वो चार्ज लेगा। तो आपने एक महीने में जितनी यूनिट यूज करी है उसको आप फोर से मल्टीप्लाई करने के उतना आपका बिल आ जाएगा। इस हिसाब से हम बिल भी डिसाइड कर लेते हैं घरों में, ठीक है जी, क्लियर है ना? वेरी गुड। तो चलिए हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में, ठीक है। तो commercial unit of electrical energy, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी की जो कमर्शियल यूनिट होती है, कमर्शियली जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मेजर करते हैं किसमें करते हैं हम? किलो वाट आवर में। जूल में नहीं करते, किसमें करते हैं? किलो वाट आवर में, के डब्ल्यू एच। इसी को हम यूनिट बोलते हैं। यूनिट मीन्स जो मीटर आपकी रीडिंग दिखाता है उस यूनिट को, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो power is equal to energy by time, तो एनर्जी इज इक्वल टू क्या होता है? पावर बाय टाइम। इस फॉर्मूले से आप एनर्जी को कैलकुलेट करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को। इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कैलकुलेट करने का formula electric energy is equal to होता है पावर इंटू टाइम।
समझ में आ गई बात? सपोज आपके पास एक हीटर है जो कि वन थाउजेंड वाट का है। वन थाउजेंड वाट मतलब होता है वन किलो वाट, ठीक है। तो आपके पास कोई हीटर है, आप वन किलो वाट का है, उसकी पावर है, तो आपने उसको टाइम वन आवर के लिए उसने क्या कर दिया, आपको ऑन कराया। आपने आपने वन किलो वाट के हीटर को वन आवर के लिए ऑन कर दिया, तो आपने कितनी एनर्जी यूज़ कर ली, one P G energy equal to P into T. तो पी यहाँ पर क्या one kilo watt, one kilo watt into time one hour, one kilo watt hour. तो आपने कितनी एनर्जी यूज़ कर ली है, वन किलो वाट आवर की एनर्जी यूज़ कर ली है, जो कि हम वन यूनिट का लाएँगे। मीटर में रीडिंग कितनी दिखाएगा उसके बाद। तो इसका मतलब कोई भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है जो कि वन थाउजेंड वाट का है, अगर उसको आप एक घंटे तक स्विच ऑन कर देते हैं तो आपकी जो मीटर की रीडिंग है वो एक यूनिट ऊपर बढ़ जाती है। समझ में आ गई बात? तो ऐसे हम मीटर की रीडिंग देखते हैं और this is how we can calculate our bill also. Okay dear, okay. Now जो पावर आप E equals to P into T होता है, तो पावर आप इसमें किसमें मेजर करेंगे, किलो वाट आवर में। अगर वाट में दिया तो थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा आपको, और टाइम को आपको आवर में लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए न्यूमेरिकल करते हैं। A fan of power sixty watt run for three hour. एक फैन है सिक्सटी वाट का है, तीन घंटे के लिए चलता है। Find unit of electrical energy use. तो आपने इलेक्ट्रिकल एनर्जी की कितनी यूनिट यूज कर दी है, अब उसको निकालना है, ठीक है। तो आपको पता है equal to P into T होता है, तो पी कितना है आपका सिक्सटी वाट, वाट में किलो वाट में इसको करने के लिए हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, तो पी की जगह आप सिक्सटी बाई थाउजेंड लिख देंगे। टाइम आपका थ्री आवर है, तो आप इसको कैलकुलेट करेंगे, आपका एटीन बाई हंड्रेड, इसका मतलब आपका आंसर आ रहा है zero point one eight kilo watt hour. तो आपने कितनी एनर्जी यूज कर रही है, zero point one eight kilo watt hour की एनर्जी यूज कर रही है। इसका मतलब कितना यूनिट हुआ है, zero point one eight unit. तो आपकी मीटर की जो रीडिंग है वो zero point one eight unit बढ़ जाएगी। समझ में आ गई बात, क्लियर है? हाँ, ऐसे एनर्जी कैलकुलेट करते हैं। ओके, फाइंड द बिल. अब आपको बिल निकालने वाला दिखाते हैं। Find the bill if one unit cost four rupees. अगर एक यूनिट की कॉस्ट फोर रुपीज़ है तो आपको बिल निकालना है। क्वेश्चन नंबर वन है, a fan of power fifty watt is run for two hour. एक फैन है जो कि फिफ्टी वाट पावर का है, उसको टू आवर के लिए चलाया जाता है every day, daily. Find cost of energy for one month, यानी एक महीने में कितनी एनर्जी आपने यूज कर ली वो आपको निकालना है, उसकी कॉस्ट निकालनी है। तो पहले आप टोटल, टोटल एनर्जी निकालेंगे, उसको फिर कॉस्ट जो आपका फोर रुपीज़ कॉस्ट दिया है वन यूनिट की, उससे मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले हम एनर्जी निकालते हैं। Energy equal to P into T. P कितना दिया फिफ्टी वाट, इसको किलो वाट में चेंज करेंगे थाउजेंड से, और टाइम टू आवर, तो ई इक्वल हो जाएगा zero point two kilo watt hour in one day, यानी एक दिन में आप zero point two kilo watt hour energy use कर रहे हैं। तो आप लेकिन थर्टी डेज़ का निकालना है, तो इन थर्टी डेज आपने कितनी एनर्जी यूज़ कर ली, थर्टी से मल्टीप्लाई, यानी सिक्स किलो वाट आवर की एनर्जी आपने यूज कर ली है in thirty days. Six kilo watt hour में सिक्स यूनिट, यानी आपकी मीटर जो रीडिंग दिखाएगा वो सिक्स यूनिट दिखा देगा। अब कॉस्ट निकालेंगे, एक यूनिट की कॉस्ट फोर रुपीज़ है, तो सिक्स यूनिट की कॉस्ट कितनी होगी, बिल आ जाएगा आपका six multiply four in twenty four rupees. Clear है? So this is how we can calculate the bill also. Let's see one more question here.
Suppose this is the bulb जो कि टू टू हंड्रेड वोल्ट के पोटेंशियल से कनेक्टेड है। इस बल्ब का रेजिस्टेंस वन हंड्रेड ओम है और इसको तीन घंटे के लिए जलाया जाता है इस बल्ब को, जो कि वन हंड्रेड ओम का रेजिस्टेंस है, टू हंड्रेड वोल्ट के वोल्ट से कनेक्टेड है, तीन तीन घंटे के लिए चलाया जाता है। कॉस्ट है इसका थ्री रुपीज़, यानी एक यूनिट की कॉस्ट थ्री रुपीज़ है। अब आपको बिल निकालना है, तो पहले बिल निकालने के लिए पहले एनर्जी निकालेंगे। एनर्जी के लिए पहले आपको पावर चाहिए, पावर आपको यहाँ पर कहीं नहीं दिया है, तो पावर इज इक्वल टू आपके पास फॉर्मूला, हमने बहुत सारे फॉर्मूले पीछे करें। पी इज इक्वल टू हमने I square R, P is equal to V square upon R, है ना, P is equal to V I, तीन फॉर्मूले पढ़े थे। तो मैं यहाँ पर वी स्क्वायर अपन आर वाला फॉर्मूला, क्योंकि हमें हमारे पास वी भी है आर भी है, तो यहाँ से पावर निकाल लेंगे। We two hundred है, आर कितना है हंड्रेड वो ओम है, तो टू हंड्रेड का square into divide by hundred four hundred watt. इसका मतलब आपकी पावर कितनी आ गई, फोर हंड्रेड वाट आ गई। तो एनर्जी निकालो आप, एनर्जी इक्वल टू होता है पी इंटू टी। पी आपका निकला है फोर हंड्रेड वाट, इसको किलो वाट में चेंज करेंगे थाउजेंड से डिवाइड, टाइम मीन्स टी, कितने घंटे के लिए चला आपने, थ्री आवर के लिए चला, ये थ्री लिखा है, तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर आएगा one point two kilo watt hour. यानी कितनी एनर्जी यूज़ कर ली आपके बल्ब ने, one point two kilo watt hour की एनर्जी यूज़ कर ली। इसका मतलब आपकी मीटर रीडिंग कितनी दिखाएगा, वन पॉइंट टू यूनिट ऊपर चढ़ जाएगा। तो कॉस्ट कितनी आएगी, एक यूनिट कॉस्ट थ्री रुपीज़ है, तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो तो your cost will be three point six rupees की कॉस्ट आ जाएगी। वन मोर, सपोज ये फ़ैन है, इस पर टू एम्पियर का करंट, टू एम्पियर का करंट इस वायर में चल रहा है। इस वायर में हमने एक फ़ैन कनेक्ट किया है जो कि टू घंटे के लिए इस फ़ैन को हम चला रहे हैं, टू आवर के लिए, और इस फ़ैन का जो रेसिस्टेंस है वो फिफ्टी ओम का है, ठीक है। टू एम्पियर का करंट चल रहा है, कॉस्ट निकालनी, इसकी आप बिल निकालना है, जबकि कॉस्ट एक यूनिट की आपको फाइव रुपीज़ दी। तो पहले आप पावर निकालेंगे। अब पावर के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, वी वाला, तो वी तो हमें दिया नहीं है, पावर के लिए हम दो वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, आई स्क्वायर आर वाला, ठीक है। तो हम एनर्जी इज इक्वल टू हमारा होता है पी इंटू टी। पावर हमें निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला कहा मैंने, आई स्क्वायर आर, तो पी की जगह लिखेंगे I square R time T. I हमें टू एम्पियर का करंट है तो टू का स्क्वायर, आर आपको कितना दिया है यहाँ पे फिफ्टी ओम, तो two hundred is so two square, square of two means two into two, R कितना दिया आपको फिफ्टी ओम, इसको थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा तभी तो किलो वाट में आएगा, है ना। तो पहले हम पावर कैलकुलेट करेंगे, तो पावर के लिए फॉर्मूला यूज़ करेंगे यहाँ पर आई स्क्वायर आर वाला, ठीक है। तो आई की वैल्यू टू दिया है तो टू का स्क्वायर इंटू आर कितना दिया आपको, फिफ्टी ओम का दिया है, रेसिस्टेंस देखो फिफ्टी ओम का रेसिस्टेंस तो टू एम्पियर का करंट, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, टू टू जा फोर, यानी टू टू जा फोर, फोर फाइव जा टू हंड्रेड, यानी टू हंड्रेड वाट आएगा W A T T, two hundred watt के का पावर आपका इस फैन का रहेगा, इतना पावर इसने यूज किया, ठीक है। तो इसको पावर को हम किलो वाट में बदलेंगे तो थाउजेंड से इसको क्या करेंगे हम डिवाइड करेंगे।
ठीक है, थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा E is equals to P into T होता है, तो पी आपका इतना है, इसको थाउजेंड से डिवाइड किया आपने, मल्टीप्लाई टू किया तो इसका आंसर आ गया आपका E is equal to zero point four kilo watt hour. यानी आपने जो एनर्जी यूज कर दी है वो zero point four kilo watt hour की एनर्जी इस फैन ने यूज कर दी है। तो बिल, तो रीडिंग कितनी दिखाएगा, जीरो पॉइंट फोर यूनिट की दिखाएगा, तो जीरो पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे किसको, फाइव को, फाइव एक यूनिट की कॉस्ट इतनी है, तो आपका बिल आ जाएगा टू रुपीज़ का। Getting? So this is how we can calculate the bill also and the use of meter का जो यूज है, कैसे यूज होता है, क्या क्या इसमें आपका कैलकुलेट कैसे कैसे करना पड़ता है, ये आपको पता चल गया होगा। ओके ओके, मिलते हैं।